Hello friends, welcome to my new video. आप देख रहे हैं information by abhishek और मैं हूं आपका इन्फॉर्मेशन एक्सपर्ट। हम आपके लिए लाते हैं nursing से जुड़ी सभी तरह की इन्फॉर्मेशन सबसे पहले। तो अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और सबसे पहले नोटिफिकेशन पाने के लिए please press the bell button. Notification से जुड़ी पीडीएफ देते हैं हमारे telegram channel information by abhishek पर। अगर वो आपने अभी तक ज्वाइन नहीं किया है तो उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा दूंगा, आप वहाँ से जाके ज्वाइन कर सकते हैं। ये जो vacancy है वो Rajshri Dasharath state medical college Ayodhya Uttar Pradesh की तरफ से रहने वाली है। Application are invited for the vacancy in the project title Adaptive Model to Strength Facility Based Emergency Care System for Providing Qual- Quality Emergency Care among Red Triage Patient, Time Sensitive and Other Emergencies at all level of health care facilities funded by ICMR. The details are mentioned below. चलिए चलते हैं और देख लेते हैं staff nurse के लिए इसमें क्या पोस्ट दे रखी है। फर्स्ट जो पोस्ट है वो जूनियर नर्स की रहेगी, जिसमें टोटल आठ पोस्टें वैकेंट हैं। इसमें आपने हाई स्कूल जो है वो साइंस सब्जेक्ट से करा होना चाहिए। ए एन एम कैंडिडेट आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। आप इंडियन nursing काउंसिल और स्टेट nursing काउंसिल के साथ आप रजिस्टर्ड होना चाहिए। आपको मिनिमम फाइव ईयर एक्सपीरियंस होना चाहिए फ्रॉम रिकग्नाइज इंस्टीट्यूट और बोर्ड का। डिजायरेबल में इन्होंने एक्सपीरियंस जो मांगा है वो वन ईयर का होना चाहिए आपके पास, जो कि in the field of emergency care will be given priority आपका इस पर होना चाहिए। मैक्सिमम एज लिमिट इसमें ट्वेंटी एट ईयर्स दे रखी है। सैलरी आपको जो आईसीएमआर के अकॉर्डिंग जो आपको मिलने वाली है जूनियर नर्स के लिए वो रहेगी eighteen thousand per month. Second जो पोस्ट है वो staff nurse के लिए है, इसमें टोटल आठ पोस्ट वैकेंट हैं। G N M and A N M candidate आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। आप Indian nursing council, state nursing council के साथ आपको रजिस्टर्ड होने चाहिए। डिजायरेबल में इन्होंने एक्सपीरियंस जो मांगा है वो वन ईयर का होना चाहिए। In the field of emergencies care will be given priority. Maximum age limit इसमें थर्टी ईयर्स दे रखा है। एज पर आईसीएमआर आप staff nurse के लिए जो इसमें सैलरी आपको ये प्रोवाइड कराएंगे वो रहेगी इकतीस हज़ार पाँच सौ per month. Initially period of one year के लिए आपका इसमें टेन्योर रहेगा, जो कि एक्सटेंडेड किया जा सकता है for three three years based on satisfactory work performance. Application submission की जो लास्ट डेट है वो रहेगी ट्वेंटियथ सितंबर 2023 टिल फाइव पी एम तक आप अपने एप्लीकेशन फॉर्म को सबमिट कर सकते हैं। ओनली शॉर्टलिस्टेड कैंडिडेट जो होंगे उन्हीं को इंटरव्यू के लिए इसमें बुलाया जाएगा। इमीडिएट ज्वाइनिंग की इन्होंने रिक्वेस्ट दे रखी है, तो जो सिलेक्टेड कैंडिडेट होंगे उनको यहाँ पर इमीडिएट ज्वाइन करना होगा।
आपको अपना जो रेज्यूमे है वो इसका जो लिंक इस वक्त आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, आप इस पर जाकर क्लिक करेंगे तो आप अपने फॉर्म को सबमिट कर सकते हैं। कि लिंक और ये पीडीएफ आपको मिल जाएगा हमारे telegram channel पर, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप जाकर ज्वाइन कर सकते हैं और इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं और पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए एक बार हम देख, देख लेते हैं कि किस तरह का इंटरफेस रहेगा, हम किस तरह इसमें अप्लाई कर सकते हैं। और ये हम तो चलिए अब हम इस पर क्लिक कर कर देख लेते हैं। तो क्लिक करने के बाद इसने हमको रिडायरेक्ट करा है इस फॉर्म पर, जो कि आप इस वक्त स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे। ऊपर लिखा हुआ है Ayodhya UP recruitment for nurses. इसको हम थोड़ा सा स्क्रॉल करेंगे, जहाँ पर ईमेल लिखा हुआ है उसके नीचे आप योर आंसर देख पा रहे होंगे। यहाँ पर आप जैसे क्लिक करेंगे तो आप अपना जो आंसर यानी जो आपका मेल एड्रेस है वो आप यहाँ पर फिल कर देंगे। देन आपका नीचे नेम दिख रहा होगा, यहाँ पर अपना नाम आप लिख देंगे और जिस पोस्ट के लिए आप अप्लाई कर रहे हैं उस पर आप टिक कर सकते हैं। अगर आप दोनों के लिए कर सकते हैं, अगर आप दोनों के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो। तो इसमें जैसे कि मैंने आपको इस वक्त स्क्रीन पर दिखाया है, आप स्टाफ नर्स के सामने आप टिक हो चुका है, तो ऐसे ही आप इसको क्लिक कर सकते हैं। और यहाँ पर आप अपनी एज, क्वालिफिकेशन जो भी इस, इसमें इन्होंने पूछा गया है आप सब फिल करने के बाद आपको अपना जो सीवी है वो पीडीएफ आपका उसका फॉर्मेट होना चाहिए और आप इस पर जाकर अपलोड आपको करना होगा, जिसका मैक्सिमम साइज़ फाइल का 10 एमबी का होना चाहिए। आपको अपना एक रीसेंट पासपोर्ट साइज़ फोटोग्राफ भी इस पर अपलोड करना होगा, जिसका साइज़ फाइल का 10 एमबी होना चाहिए। देन उसके बाद आप जैसे ही ऐड फाइल करेंगे उसके बाद डिक्लेरेशन पे आप जो बॉक्स है इस पर आप क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आप सबमिट कर देंगे और आपका फॉर्म सबमिट हो जाएगा। तो आई होप मेरे द्वारा दी हुई इन्फॉर्मेशन से आपको काफ़ी हेल्प मिली होगी। तो इसके लिए आपको all the best and best of luck. आप प्रिपरेशन में लग जाइए अभी से। अप्लाई करने से पहले आप इनकी टर्म्स एंड कंडीशन अच्छे से रीड कर लीजिएगा। अगर आपको इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और हमारे साथ कनेक्ट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। धन्यवाद।